सो हाय दोस्तों welcome to our YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं एक नए आईपीओ के बारे में, जिसका नाम है मुक्का प्रोटीन्स लिमिटेड का आईपीओ। ये जो आईपीओ है आज ओपन होने वाला है 29 फेब को और 4 मार्च के बीच में क्लोज होने वाला है। क्लियर वर्ड्स के अंदर जानेंगे कि क्या हमें इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ हम ये जानेंगे कि मुक्का प्रोटीन्स कंपनी जो है क्या करती है, इशू साइज़ क्या है और रिटेलर्स का पोर्शन कितना है, फाइनेंशियल कैसे हैं, और लास्ट में जानेंगे कि ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है। तो देखिए, ये जो कंपनी है मुक्का प्रोटीन्स लिमिटेड कंपनी, इसका जो इशू साइज़ है वो कुछ ज़्यादा बड़ा इशू साइज़ नहीं है, केवल 224 करोड़ का यहाँ पर इशू साइज़ है। यानी कि आईपीओ के अंदर इशू साइज़ कम होने की वजह से सब्सक्रिप्शन यहाँ पर ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा और अगर ज़्यादा सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता है तो यहाँ पे आपके अलॉटमेंट के चांसेस कम बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कंप्लीट यहाँ पर फ्रेश इशू है 224 करोड़ रुपए का। इसके अलावा हम जानते हैं कि कंपनी और क्या करती है, कंपनी के फाइनेंशियल कैसे हैं, वो भी चीज़ हम जानने का काम करते हैं। उसके बाद में और और डिटेल्स को जानने की कोशिश करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो कंपनी स्टेब्लिश हुई थी 2003 के अंदर स्टेब्लिश हुई थी। Mukka proteins limited manufacturers fish protein products, fish protein products को बनाने का काम करती है। यानी कंपनी जो है नॉन वेज बिजनेस के अंदर कंपनी है। The company produces supplies fish meals, fish oil, fish soluble paste which are essential ingredients for the production of aqua feed, poultry feed and pet food. यानी ये जो नॉन वेज प्रोडक्ट्स होते हैं उनको बनाने का काम और उनको सप्लाई करने का काम करती है। नॉन वेज के अंदर जो प्रोडक्ट्स के अंदर जो प्रोटीन्स डलते हैं या प्रोटीन्स होते हैं उससे रिलेटेड कंपनी काम करती है। यहाँ पर जो कंपनी का बिजनेस है वो इंडिया के अलावा और अदर कंट्रीज के अंदर भी है। तो टेन कंट्रीज आप यहाँ पे देख सकते हैं, बांग्लादेश, चाइना, इस तरह की जो टेन कंट्रीज है उनके अंदर कंपनी अपने अपने जो प्रोडक्ट है, इनका जो प्रोडक्ट है प्रोटीन से रिलेटेड, नॉन वेज प्रोटीन से रिलेटेड, उनको ये सप्लाई करने का काम करती है। यहाँ पर अगर हम फाइनेंशियल चेकआउट करें कंपनी के, तो दोस्तों फाइनेंशियल कंपनी के इसको क्लियर कर देते हैं। कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल देखते हैं दोस्तों, तो कंपनी के फाइनेंशियल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखते हैं अगर हम कंपनी का, तो डायरेक्ट हम यहाँ पे 21, 22 और 23 के नंबर हमारे यहाँ पर पास में हमारे हैं। तो ग्यारह पॉइंट जीरो एक करोड़ का, पच्चीस पॉइंट एट टू करोड़ का और forty seven point five three crore का। तो देखिए यहाँ पर कंपनी जो है ईयर ऑन ईयर बेसिक पे प्रॉफिटेबल कंपनी है। असेट्स कंपनी की, ये भी असेट्स कंपनी की बढ़ती हुई है और रिवेन्यू भी कंपनी का यहाँ पर बढ़ता हुआ है। यानी कि कंपनी अगर हम देखें तो फाइनेंशियली तो सॉलिड कंपनी लग रही लग रही है, कोई भी यहाँ पर कंपनी लॉस में नहीं है और ईयर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी यहाँ पर प्रॉफिटेबल है। इसके अलावा हम बात करते हैं दोस्तों अदर डेट्स के बारे में कि रिटेलर्स का पोर्शन कितना है इसके अंदर। तो देखिए दोस्तों, जो इसका जो रिटेलर्स का पोर्शन है वो 35 परसेंट का रिटेलर्स का पोर्शन यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पर हम बात करें शेयर्स की, तो आपको एक लोट में, एक लोट के अंदर आपको मिलने वाले हैं 535 शेयर और छब्बीस से अट्ठाईस रुपये का यहाँ पर प्राइस बैंड रखा गया है। और यहाँ पर जो अलॉटमेंट की डेट है वो पाँच मार्च की है, रिफंड की छः मार्च की है और लिस्टिंग डेट सात मार्च की है। तो ये तो बेसिक डिटेल हो गई इस कंपनी के बारे में। और जो कंपनी का जो अगर हम इसके कंपटीटर से कंपेयर करते हैं तो जो इशू साइज है वो यहाँ पर कंपनी का जो इशू साइज है बिल्कुल रीजनेबल है, यानी कि हम देख सकते हैं ना तो ये कॉस्टली कंपनी है और ना ही ये चीपर कंपनी है, अगर हम इसके इसके कंपटीटर से हम कंपेयर करते हैं तो। अब देखिए दोस्तों, इस कंपनी में अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो सबसे पहले हम जानते हैं ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में कि ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है यहाँ पर इसका। तो जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है दोस्तों, इसका लेटेस्ट वो चल रहा है फिफ्टीन रुपीज़ का ग्रे मार्केट प्रीमियम। फिफ्टीन रुपीज़ का ग्रे मार्केट अकॉर्डिंग आपको फिफ्टी थ्री परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिल सकता है, यानी कि लगभग साढ़े सात हज़ार रुपये का आपको प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। पहले ग्रे मार्केट प्रीमियम यानी कि एक दिन पहले इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम था सेवनटीन रुपीज़ का, उससे गिरकर वापस आ गया फिफ्टीन रुपीज़। लेकिन कोई घबराने वाली बात नहीं है, मार्केट है, ऊपर नीचे चलता रहता है। तो फिफ्टीन का पहले था, फिर सेवनटीन का और वापस फिफ्टीन का हो गया, यानी अभी भी यहाँ पर स्कोप है लगभग साढ़े सात हज़ार रुपये का इस आईपीओ में। तो देखिए आज जो है, आज डे वन है इस आईपीओ में अप्लाई करने का। अभी हमारे सामने यहाँ पर ऑलरेडी दोस्तों लिस्ट में दो मेन बोर्ड आईपीओ और खुले हुए हैं, जिनका नाम आप जानते होंगे, प्लेटिनम इंडस्ट्रीज लिमिटेड का और एक्जिकॉम टेलीज का, टेलीकॉम का। तो ये दो आईपीओ अभी हमारे सामने हैं, तो अभी इन दोनों का ग्रे मार्केट भी अच्छा चल रहा है, तो इन दो आईपीओ में आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो अलॉटमेंट की डेट है एक मार्च की, एक मार्च को अलॉटमेंट आ जाएगा और कई लोगों के तो एक मार्च को रिफंड आ जाएगा और जिनका नहीं आना है उनको फोर्थ मार्च को यहाँ पर रिफंड आ जाएगा। तब तक अभी हमारे पास में टाइम है, फोर्थ चार मार्च इस mukka proteins के अंदर अप्लाई करने की डेट है, लास्ट डेट। तो आपका पैसा जो इन आईपीओ के अंदर लगेगा, अगर अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो आपको जो रिफंड मिल जाएगा उस पैसे को आप लास्ट डे पर mukka proteins ipo में ग्रे मार्केट प्रीमियम देखकर अप्लाई करने की सोच सकते हैं। क्योंकि अभी हमें ये जानना जरूरी है कि इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चलेगा आगे जाके, क्योंकि ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी जैसे आज फॉल देखने को मिला है तो आगे कितना फॉल और और होता है वो भी हमें पता लग जाएगा कि भाई 53 पे रहता है, हो सकता है 40 पे आ जाए, 35 पे आ जाए। तो यहाँ पर फोर्थ मार्च को हमें एग्जैक्ट पता लग जाएगा कि ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना चल रहा है। अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम अच्छा चल रहा है वहाँ पर लगभग 30 परसेंट या 25 परसेंट से अगर अबो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है तो हमारा पैसा उन दो आईपीओ से फ्री हो जाएगा और हम इस आईपीओ में फुल फोर्स के साथ अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अभी दो दिन के लिए आप मत करिए अप्लाई, 29 फेब को और 1 मार्च को आप यहाँ पे अवॉइड करिए इस आईपीओ को। इसके बाद में फोर्थ मार्च को जब आपके दोनों आईपीओ के पैसे रिलीज हो जाएं तब आप इस आईपीओ में अप्लाई करने की सोच सकते हैं। उससे रिलेटेड और वीडियोज मैं आपके सामने पोस्ट कर दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रख लीजिए। I hope दोस्तों वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.